अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to top smarties drama serial Siyani. क्या किरण इब्रार को मार देगी? किरण का क्या अंजाम होगा? किरण के बच्चे उसे नफरत क्यों करेंगे? वीडियो को मुकम्मल स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल पर न्यू है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही बेल का नोटिफिकेशन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप बहुत आसानी से देख सकें। फ्रेंड्स, सबसे पहले तो हम देखेंगे ज़रबाब बच्चों को उनकी माँ से मिलवाने ला रहा है। बच्चे किरण की सौतन की वजह से उससे मिलना नहीं चाहते, इसलिए वो ज़रबाब को मना कर देते हैं। कहने लगे, बाबा नहीं, आज आपके साथ पार्क जाते हैं, आपके साथ शॉपिंग करेंगे, आपके साथ टाइम स्पेंड करेंगे, आज मामा के पास जाने का दिल नहीं चाह रहा। ऐसे भी ज़रबाब कहता है, ऐसे नहीं कहते बेटा, वो आपकी मामा का घर है, आप किसी टाइम भी जा सकते हैं। ज़रबाब बच्चों को किरण के घर छोड़ देता है। दूसरी तरफ हम देखेंगे इब्रार जो कि अपने बेड पर बैठा फ़ोन पर गेम्स खेल रहा है। ऐसे में किरण उसके पास आ जाती है, कहने लगी, मैं पुलिस के पास जाऊंगी, तुम्हारे खिलाफ केस करूंगी, तुमने मेरे से सारा फ्लैट भी ले लिया, मेरे पैसे भी हथिया लिए, अब मैं तुम्हें कभी नहीं छोड़ूंगी। ज़रबाब तो उसकी बेवकूफ़ियाना बातों पर हंसने लगता है, हंसते हंसते कहता है, तो क्या मैं तुम्हें छोड़ दूंगा? मैं तो ज़रबाब के पास जाऊंगा और उसको बता दूंगा उसकी भतीजी को तुम्ही ने ही किडनैप किया था। किरण जो कि बोलते बोलते चुप ही नहीं करती। ऐसे में इब्रार को उस पर गुस्सा आ जाता है, वो उसके बाल खींचता है और उसको फर्श पर पटक देता है। किरण को भी उस पर बहुत गुस्सा आता है, दोनों में हाथापाई हो जाती है। इब्रार इब्रार तो कहने लगा, खामोशी से यहाँ पर रहना है रहो, दो वक्त की रोटी इज्जत से खाओ, वरना तुम्हें घर से निकाल बाहर करूँगा। ऐसे अब इब्रार उसका हाथ पकड़कर उसे घर से बाहर निकालने लगता है। जैसे ही घर का दरवाज़ा खोलता है, सामने ही किरण के बच्चे खड़े हैं। किरण के बच्चे तो ये सारा तमाशा देखकर बहुत परेशान हो जाते हैं, लेकिन पास सोफे पर बैठी सौतन बहुत खुश है। बच्चे बोल पड़ते हैं, ये आप हमारी मामा के साथ क्या कर रहे हैं, आप हमारी मामा को इस तरह से मार नहीं सकते। अब इब्रार हंसने लगता है, मामा नहीं डाइन है ये, तुम लोगों को अगर इसकी असलियत बता दूं तो तुम लोग अभी यहाँ से निकल जाओगे और इससे नफरत करने लगोगे। किरण इब्रार को पीछे करके बच्चों के सामने आकर खड़ी हो जाती है, कहने लगी, मेरे बच्चों को कुछ मत बताना, मेरे बच्चों से कोई बात मत करना, वरना मैं तुम्हें ज़िंदा नहीं छोड़ूंगी। ऐसे में इब्रार किरण को पीछे धक्का देता है, बच्चों के सामने जाकर खड़ा हो जाता है और उनको बताने लगता है, बेटा मैं अब आप लोगों को बताता हूँ, नवीन को किडनैप तुम्हारी माँ ने किया था और ज़रबाब से पाँच करोड़ की डिमांड भी इसी ने ही की थी। ये तो असल में तुम लोगों को किडनैप करना चाहती थी, लेकिन तुम लोगों के लिए इसे मौका नहीं मिला तो नवीन को ही किडनैप कर दिया। तुम लोगों की माँ माँ नहीं डाइन है, तुम्हारे बाप ने बहुत अच्छा किया, इसको वक्त पर ही घर से निकाल दिया। बच्चे जो कि बहुत परेशान हो जाते हैं और बहुत मुमकिन है इस टाइम ये घर से भी बाहर आ जाएं। किरण इन्हें रोकती रहेगी, लेकिन ये अब किरण के पास रुकने वाले नहीं, किरण तो वहाँ पर रोती ही रह जाएगी। अब बहुत मुमकिन है कि जैसे ही बच्चों के दिल में इसके लिए नफ़रत पैदा होगी, अब ये इब्रार को भी मार देगी, उसके बाद इसको जेल हो जाएगी।
कत्ल के जुर्म में जब इसको जेल होगी तो इसको फांसी भी होगी, इसलिए ये वापस आने वाली नहीं। बहुत मुमकिन है किरण जेल में ही रहकर खुदकुशी कर ले या फिर पागल हो जाए। दूसरी तरफ बच्चे अब आयशा के साथ सेट हो जाएंगे। वो जानते हैं कि उनकी माँ माँ नहीं थी बल्कि एक फ्रॉडिया थी, उसे तो सिर्फ पैसों की लालच थी, हवस थी हर वक्त। अब वो आयशा को ही अपनी माँ समझने लगेंगे और उसके साथ ही अपना रिश्ता अच्छा कर लेंगे। फ्रेंड्स, आखिरकार किरण का तो यही अंजाम होना था और यही अंजाम होगा कि आखिर में उसके पास कुछ नहीं बचेगा, वो अपनी जान से भी हाथ गंवाएगी। क्या आप किरण का यही अंजाम देखना चाहते थे या कुछ और? कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। मज़ीद वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का नोटिफिकेशन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।